13 सितंबर साल 1929 में जतींदर नाद दास शहीद हुए। वे एक महान क्रांतिकारी थे। उन्हें यतींदर नाद दास या जतिन बाबु के नाम से भी जाना जाता है। पहली बार वो 1920 के असहयुग आंदोलन में शामिल हुए और चार दिन के लिए जेल भी गए। इसके बाद वो प्रख्यात क्रांतिकारी शचींदर नाद सान्याल के संपर्क में आए और क्रांतिकारी पार्टी हिंदुस्तान रिपब्लिक एसोसियेशन हरे के सदस्य बन दल के लिए दर रिविलुशनरी का परचा छपवा कर देश भर में बित्रण का एहम दायत्वर यतिंद्र बाबो को सौपा गया जिसे उन्होंने बखोवी निभाया। भगस सिंग के आववान पर लाहोड जेल में क्रांतिकारीं के साथ हुए दुर्विहार को लेकर भोख खरताल के बाद यतिंद्र दास ने आज ही के दिन स्वाधंता के लड़ाई में अपना बलिदान दे दिया।